नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। मैं हूं doctor Ram Pandey, research in finance, आपका फाइनेंशियल गाइड। आज हम एक ऐसे mutual fund स्कीम के बारे में बात करेंगे कि आप या तो उसमें पैसा अपना Invest किए हो या तो उसके बारे में सोच रहे हो। अगर Invest किए हैं तो आप वीडियो जरूर देखिए और सोच रहे हैं तो बिल्कुल देखिए, क्योंकि इस mutual fund का हम लोग करने जा रहे हैं आज पूरी तरीके से A to Z post madam, एक एक चीज़ पे एक एक पॉइंट बात करना हम लोग आज पसंद करेंगे। और इसमें आपको पैसे Invest करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए, अगर आपने पैसे Invest करने चाहिए तो क्या उसमें एग्जिट करना चाहिए या उसमें कंटिन्यू रहना चाहिए, ए टू जेड सारे इंफॉर्मेशन आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। अब बात करें mutual fund की भाई, तो देखो mutual fund का नाम है आईसीआईसीआई जो है प्रूडेंट ब्लू चिप का, ये हमारा mutual fund है। बहुत सारे लोगों का डिमांड था कि भाई ये जो फंड है ना कैसा फंड है, इसमें हमने पैसे Invest किया है तो क्या हमें कंटिन्यू करना चाहिए या एग्जिट कर लेना चाहिए। कुछ लोगों का था कि मैं इसमें पैसे Invest करना चाहता हूं, मेरे पास कुछ एसआईपी कुछ लमसम का प्लान है, तो मैं क्या इसमें पैसे Invest करूं। आज के वीडियो में हम लोग ए टू जेड सारे इंफॉर्मेशन इसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। सबसे मेन बात है कि भाई अगर आपको कोई काम करना हो तो रिटर्न्स के बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले जाने कि किसने कितना रिटर्न्स दिया है। अब देखिए दो चीजें होती है रिटर्न्स के बारे में आपको बता दें, एक तो एनुअल रिटर्न्स होती है और एक होती है कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट। आपको जैसे कि बैंक ने क्या किया कि सेवन परसेंट का सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का एफडी पे रेट दिया, लेकिन दस साल तक वो क्या होता है कि कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट क्या होती है, बढ़ती जाती है, क्योंकि हर साल आपके जो इंटरेस्ट अमाउंट है उस पर भी क्या होता है इंटरेस्ट होता रहता है, तो आपका जो टोटल ग्रोथ होती है वो कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट पे डिपेंड करती है। तो आप एनुअल रेट पे मत देखिएगा कि एनुअल रेट तो कम था पर कंपाउंडेड थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, हम्म कंपाउंडेड ज्यादा ही होगा क्योंकि आपके क्या होता है कि इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगता है। <clears throat> तो उसमें ग्रोथ रेट की बात करते हैं हम लोग, इंटरेस्ट रेट की बात नहीं करते, ठीक है। तो हम लोग इसकी अगर कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट की बात करें तो आपको यहां देखने को मिल जाएगा सर। देखिए सबसे पहले बात करें कि मैक्सिमम इसने कितना दिया है, मैक्सिमम की अपने पूरे दस साल के ग्यारह साल के जीवन काल में इसने कितना कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट के दिया है, तो लगभग दस या ग्यारह परसेंट करीब दिया है। और अगर आप लॉन्ग टर्म के पैसे Invest करते हैं तो आपको लगभग दस, दस परसेंट मान लेते हैं, दस परसेंट करीब आपको रिटर्न्स मिलेंगे। पांच साल के लिए अगर आप करते हैं तो लगभग ग्यारह परसेंट का रिटर्न मिलेगा, वही लगभग सिमिलर, यानी पांच साल के गैप पे बहुत ज्यादा डिफरेंसेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तीन साल में चौदह परसेंट और एक साल के अंदर इसने पंद्रह परसेंट का कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट बना करके दिया है। ये तो हम लोगों ने पढ़ा है भाई, ग्रोथ रेट पढ़ लिया कि भाई कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट इसने इतना बना करके दिया है। आपको इससे क्या मिलता है, क्या बेनिफिट मिलता है? देखो अगर हम लोग एफडी में पैसा Invest करते हैं, एफडी में तो वहां भी लगभग साढ़े सात आठ परसेंट के करीब पैसे आपको मिल जाते हैं, आठ परसेंट के करीब आपको एनुअल मिल जाता है, ठीक है। अब लॉन्ग टर्म के पैसे, तो वहां पे जो एफडी करते हैं ना, वहां पे आपको क्या है कि भाई आप पूरी तरीके से सेफ जोन में है, पूरी तरीके से सेफ जोन में है और यहाँ पे आप पैसे Invest कर रहे हैं। तो चलिए हम लोग बात करेंगे कि आपके पैसे जा कहाँ रहे हैं, आप जो पैसे Invest कर रहे हैं तो भाई जा कहाँ रहे हैं वो भी देखना बहुत जरूरी है। तो सबसे मेन चीज है कि आपके पैसे कहाँ जा रहे हैं सर। देखो आपके पैसे सबसे मेन चीज है वही कहाँ जा रहे हैं, तो फाइनेंस में सबसे अधिक जा रहे हैं। फाइनेंस सेक्टर यानी बैंक वाले हैं ना, ये बैंक का फंड बैंक में डाल दे रहे हैं, कुछ एनर्जी में जा रहे हैं, कुछ टेक्नोलॉजी में जा रहे हैं, कुछ ऑटोमोबाइल में। यानी सबसे अधिक आपका पैसा जो है ना वो कहाँ जा रहा है, फाइनेंस में जा रहा है। यानी अगर फाइनेंस सेक्टर्स में कोई क्राइसिस आती है, कोई बवाल हो जाता है, तो आपके पैसे पर डायरेक्टली फर्क और इफेक्ट आएगा, सिंपल बात है। अब बात करेंगे कौन कौन से होल्डिंग्स हैं भाई, होल्डिंग्स भी देख लेना बहुत जरूरी है। होल्डिंग्स की बात करें तो यहाँ पे देखो टॉप स्टॉक्स होल्डिंग जो है वो बैंक जो है ना आईसीआईसीआई का है, जो आप ले रहे हो उसी बैंक में ही अपना पैसा, उसी स्टॉक में अपना क्या किया, उसी को खरीदने में अपना पैसा लगाया। दूसरा हमारा है मेन जो है वो है हमारा रिलायंस में और फिर है हमारा इन्फोसिस में, ये मेन चीज है, ठीक है। अब बात करें हम लोग इसके आगे लार्ज कैप की, तो लार्ज कैप में इसने लगभग मोस्टली पैसा लार्ज कैप में, यानी लगभग, और थोड़ा सा पैसा अपना मिड कैप में और थोड़ा सा पैसा अपने स्मॉल कैप में लगाया है। यानी कि आपका पैसा टोटली कहां गया भाई, टोटली गया है लार्ज कैप में, उसके बाद गया है मिड कैप में, थोड़ा बहुत पैसा न के बराबर गया है आपका स्मॉल कैप में। आपका पैसा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कहां Invest हो रहा है, मार्केट में, यानी कि शेयर मार्केट में, स्टॉक मार्केट में। और स्टॉक मार्केट का नियम है भाई वहां रिस्क तो है, इसमें डेप्ट फंड में आपके पैसे बहुत ज्यादा Invest नहीं हो रहे हैं। लेकिन हम लोग चलते हैं, देखते हैं थोड़ा सा इसके कुछ रेशियो, क्या है रेशियो कर रहे हैं उसके बारे में हम लोग इसमें थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। यहां पे आपको जो एक्सपेंस रेशियो, हम लोग जो बार बार बोलते हैं भैया एक्सपेंस रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बार बार बोलते हैं हम लोग कि जो एक्सपेंस रेशियो है ना सर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसमें, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसमें, कि भाई आपके पैसे कहां Invest हो रहे हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि आपके पैसे कहां Invest हो रहे हैं, ठीक है। आप देखिए यहां पे मेन भैया इसके जो एक्सपेंस रेशियो इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा है पूछिए मत, एक के ऊपर है। तो यहां पे भाई इसकी पूरी तरीके से मैं इसको इग्नोर करता हूं, क्योंकि आप अगर शॉर्ट टर्म के लिए करते तो ठीक है, लॉन्ग टर्म में करते तो आपके पैसे क्या हो रहे हैं भाई, हर साल आपके एक परसेंट आपको देने होंगे एक्सपेंस रेशियो। पी रेशियो भी तीस के ऊपर है सर, तीस के ऊपर है पी रेशियो, तो इसको भी मैं इग्नोर करता हूं, बहुत ज्यादा रेशियो है, ओवर वैल्यूड ट्रीट कर रहा है। पी रेशियो के थ्रू क्या हो रहा है, इसका जो प्राइस है ओवर वैल्यूड है। शार्प रेशियो ठीक ठाक है, यानी कि बहुत अच्छा नहीं है, गुड है, वेरी गुड नहीं है, ना ही एक्सेलेंट है, गुड है, ठीक है। तो इस रेशियो के बेसिस पे हम लोग इतना ही बात करेंगे। और आ, आप अगर रेशियो को बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं तो आप यहाँ पे रेशियो बहुत बिल्कुल हमारे फेवरेबल तो नहीं है भाई, हम इस रेशियो को पूरी तरीके से डिनाई करते हैं। ये रेशियो काम का नहीं है, रेशियो जो इस फंड का रेशियो है वो काम का नहीं है, यानी रेशियो पूरी तरीके से फेल है यहाँ पे। लेकिन हम लोग बात करें अगर होल्डिंग्स की, तो चलो होल्डिंग्स एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं ताकि आप लोग को होल्डिंग के साथ साथ पता चल जाए कि रिटर्न्स कितना देगा, वो बहुत जरूरी है। तो रिटर्न्स के बारे में चलिए हम लोग देखते हैं कि आपका पैसा कितना साल में कितना बन जाएगा, तब पता चलेगा ना भाई क्या है। अगर आप पूरे 10 साल के लिए पैसे Invest करते हैं सर, देखिए 10 साल के लिए अगर पैसा आप Invest करते हैं तो 5000 मंथली 10 साल के लिए अगर पैसे Invest करते हैं तो आपके पैसे क्या हो जाएंगे, आपने टोटल साढ़े तीन साढ़े छः लाख के करीब पैसे Invest करेंगे और आपका टोटल यानी आपका डबल अमाउंट भी नहीं बन पाएगा 10 साल के अंदर अगर एस I P करते हैं तो। इसमें बात करें अगर लमसम की, तो अगर आप पचास हजार करते हैं तो आपका लगभग डबल के करीब 10 साल के अंदर बन जाता है। तो ए यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से देखिए, अगर आप लमसम करते हैं तो डबल भी नहीं बन पाता है, लेकिन अगर पचास हजार एक लाख जो भी करिए आप, जो भी अमाउंट ले लीजिए, आप मैंने मैं एक लाख ले लिया कि एक लाख आपने कर दिया है, एक लाख कर दिया तो लगभग वो कितने करीब बना भाई, दो लाख रिटर्न्स मिल गए उसके, ठीक है। तो आप जैसे अमाउंट्स को बढ़ाते जाते हो तो आपके रिटर्न्स क्या हो जाते हैं, बढ़ते जाते हैं। तो लॉन्ग टर्म में इसमें हमने देखा क्या कि आप अगर पैसे को, अगर आपने पैसे को अपने लॉन्ग टर्म तक Invest करना है, लॉन्ग टर्म के लिए Invest करना है तो ठीक है, आपको ये दो गुना बना करके दे देगा पैसा, तीन गुना बना करके दस साल में तीन गुना बना करके आपके लमसम अमाउंट के लिए दे दिया है। यानी एक्चुअल में अगर बात करें तो ये जो पैसा है, ये जो फंड है वो किसके लिए सर, बेसिकली ये फंड उनके लिए है जो अपना एक ह्यूज अमाउंट लमसम करना चाहते हैं, लेकिन इसमें एक्सपेंस रेशियो ज्यादा है और इसमें भी आपको जो टैक्स डिडक्शन है वो काट के ही आपको क्या होगा मिलेगा। देखिए मैंने जो बात किया था उसमें देखिए टैक्स डिडक्शन काटने के बाद मैंने बात किया था आपको दस परसेंट का टैक्स डिडक्शन आपको क्या करना होगा, काटना होगा, कट के ही आपको पैसा मिलेगा। तो अगर आप लमसम करना चाहते हैं तो ये बेस्ट फंड है, ठीक है, आप इसमें कर सकते हैं। और अगर आप एस I P करना चाहते हैं तो थोड़ा सा दिक्कतें हैं, लेकिन इसमें एक्सपेंस रेशियो बहुत ज़्यादा है। आप इससे सब्सटीट्यूट अगर आप कोई अदर फंड है, इससे बहुत अच्छा फंड आपको और भी है, एस बी I का है, एच डी एफ सी का है, तो जहाँ पे एक्सपेंस रेशियो कम मिलते हैं और इससे बढ़िया रिटर्न्स बना के भी दिए, तो आप वहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।